36 घंटे लगातार ट्रेन चलाने के बाद चौथे दिन, क्या अगर कुछ दिनों तक लगातार ऐसी ड्यूटी करने को मिली तो ड्राइवर शायद घर आने लायक नहीं रह पाएगा। माफ कीजिएगा, लेकिन कभी किसी हाई स्पीड से भागती ट्रेन के इंजन में एक दो घंटा ही व्यतीत करके देखिए। इंजन और मशीनों का जबरदस्त शोर, गर्मियों की तपती दोपहर में वर्किंग कैब का 40 से 45 डिग्री का उच्च तापमान, वहीं सर्दियों की सर्द रातों में कैब और खिड़कियों की झिड़ी में से तीर की तरह अंदर घुसती ठंडी हवा। उस पर सर के ऊपर लगातार पच्चीस हजार वोल्ट का विद्युत चुंबकीय प्रभाव या फिर डीजल इंजन की चिमनी से निकलता गर्म काला धुआँ, जो कि लॉन्ग हुड ड्राइविंग के समय अक्सर कैब में घुसकर आपकी सांसों को भी गर्म कर देता है। उसके बाद ऐसे सवाल जो अक्सर लोग पूछते हैं कि साहब आपकी ड्यूटी कहाँ तक रहती है, या फिर जिस ट्रेन पर हूँ उसके गंतव्य का नाम लेकर पूछते हैं कि जैसे कि आप लखनऊ कब तक पहुंचेंगे, वहाँ से वापसी में कौन सी ट्रेन रहेगी, घर कब लौटते होंगे, जबकि ट्रेन मुंबई डिवीजन के कुर्ला टर्मिनस, दादर या कल्याण स्टेशन पर खड़ी ही है। इसी सिलसिले में मालगाड़ी पर काम करते समय एक मजेदार वाकया भी हो चुका है, लेकिन पहले बताता चलूं कि कोई भी ट्रेन ड्राइवर अमूमन अपनी डिवीजन के बाहर नहीं जाता है, चाहे मेल ट्रेन हो या मालगाड़ी। कुछ मेल ट्रेनों को लिंक के अनुसार थोड़ा बहुत आगे तक जाना पड़ता है, लेकिन उसके लिए बाकायदा सेक्शन की जानकारी दी जाती है, जिसे लर्निंग रोड कहते हैं। ड्यूटी के घंटे कम या ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन दूरी हमेशा निश्चित रहती है। किसी वजह से कार्य के घंटे ज्यादा होने पर दूरी कम हो सकती है, जैसे कि मालगाड़ियों के मामले में कभी-कभी लंबे समय तक लाइन क्लियर नहीं मिल पाने के कारण मालगाड़ी चालक की ड्यूटी निश्चित दूरी पूरी करने के पहले ही खत्म हो जाती है और उसको दूसरा ड्राइवर आके रिलीव कर देता है। और इसके अलावा जिस रास्ते की जानकारी नहीं है उस रास्ते पर ट्रेन चलाना खतरे से खाली नहीं और जो नियमों के खिलाफ है। इतने सारे जोन और डिवीजन, फिर डिवीजनों के अंदर भी अलग-अलग क्रू चेंजिंग पॉइंट्स या ड्राइवर लॉबियां, इन सब की क्या जरूरत थी भाई? ये सब एक व्यवस्था के अंतर्गत है कि ट्रेन चालकों की ड्यूटी के घंटे निर्धारित रहें, उन पर ज्यादा बोझ न आए, वे तनाव रहित और थकान रहित होकर ट्रेन संचालन करें, जिससे हम सबकी ट्रेन यात्रा सुरक्षित बन सके। दिल्ली से चेन्नई तक जहां जहां रेलवे के डिवीजन और जोन बदल रहे हैं ना, बस समझ लीजिए वहां वहां अगले डिवीजन का ड्राइवर आगे की वर्किंग करता है। पहले वाला ड्राइवर कुछ घंटे वहां रनिंग रूम में रुककर विश्राम करके फिर वापस अपने हेडक्वार्टर की दिशा में आने वाली गाड़ी काम करता है, जिससे वह लगभग एक ही दिन में वापस घर पहुंच जाता है। ये सब काम ट्रेन लिंक और क्रू लिंक के अनुसार किया जाता है, जिसे आप ड्यूटी रोस्टर की तरह समझ सकते हैं। ये सभी लिंक डिवीजन स्तर पर जोनल अधिकारियों एवं रेलवे बोर्ड के दिशा निर्देशानुसार बनाए जाते हैं।
कुछ उच्च गति, हाई स्पीड ट्रेनों, जैसे कि राजधानी एक्सप्रेस, के लिंक हेडक्वार्टर स्तर पर भी बनते हैं। इन ट्रेनों के हाल्ट बहुत सीमित होते हैं तो ड्राइवर को थोड़ा ज़्यादा दूरी तक काम करना पड़ता है, लेकिन एक तो ट्रेन की गति ज़्यादा है, इसलिए काम के घंटे लगभग उतने ही रहते हैं। दूसरे, यदि लिंक के मुताबिक रेस्ट नहीं मिल रहा तो वापसी में स्पेयर कार्यमुक्त कर दिया जाता है। मतलब अब आराम से ट्रेन में सोकर अपने हेडक्वार्टर जाइए और इसे भी ड्यूटी माना जाता है।